News 18 network, news 18 Bihar झारखंड के रिपोर्टर्स वहां देवघर में त्रिकुट पहाड़ियों पर पहुंचे हैं, उनसे लाइव जुड़ने की भी कोशिश करेंगे। लेकिन फिलहाल मैं आपको समझाना चाहूंगा कि यहां हुआ क्या है। इस रोपवे में कुछ कार्स हैं, ट्रॉलीज हैं जो पहाड़ी के ऊपर जा रही हैं और कुछ पहाड़ी से नीचे आ रही हैं। इन ट्रॉलीज में फंसे हुए लोग हैं। अब ऊपर जाती हुई ट्रॉलीज में बच्चे हैं, नीचे ट्रॉली जाती हुई ट्रॉलीज में महिलाएं हैं, पुरुष हैं जो कम से कम 24 घंटे से फंसे हैं। अब इस हेलीकॉप्टर के जरिए इनको कैसे बचाया जा रहा है कि हेलीकॉप्टर के अंदर एक विंच होगा और इस विंच से इनको, इस विंच को हेलीकॉप्टर इस रोपवे के पास तक पहुंचता है और इसकी ट्रॉली के कैबिन के अंदर उस विंच को खींचकर फिर उसे वहां किसी एक यात्री पर बांधकर फिर उसे बाहर आना पड़ता है और इस विंच के जरिए फिर उसे नीचे उतारा जाता है। लेकिन आप देख सकते हैं कि हवा है और एक तरफ ट्रॉली ऊपर जा रही है और दूसरी सेट ऑफ ट्रॉली जो है वो नीचे आ रही है। तो यहां पर कई जगह ऐसी जगह है जहां हेलीकॉप्टर का पहुंचना भी मुश्किल है। तो ऐसी जगह से इन्हें रेस्क्यू कैसे किया जाएगा? ये एक एक करके अब तक 12 लोगों को तो रेस्क्यू किया गया है, लेकिन 36 लोग जिनमें बच्चे भी शामिल हैं अभी भी इन ट्रॉलीज में फंसे हैं। कम से कम 24 घंटे हो गए हैं। अब एक और खबर आ रही है कि जब ये एम आई सेवनटीन के चॉपर्स इस तरह के रेस्क्यू को अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं तो ऊपर जो फंसे हुए हैं 24 घंटे अगर आप एक ट्रॉली के अंदर फंसे हुए हो और भी हवा में, तो आप सोचिए कितना खौफनाक मंजर है वो जो उसके अंदर फंसे हैं। उनके लिए खाने पीने का जरिया नहीं है, पानी तक नहीं मिल पाया उनको। लेकिन अब बताया जा रहा है कि ड्रोन्स के जरिए इन कैबिन्स के अंदर इनके लिए पानी पहुंचाया जा रहा है। तो इन ट्रॉलीज के अंदर ड्रोन के जरिए इनके लिए पानी पहुंचाया जा रहा है, खाने पीने का थोड़ा बहुत सामान पहुंचाया जा रहा है, ताकि वहां पर जो बच्चे हैं, औरतें हैं, पुरुष हैं, जितने भी यात्री इसमें फंसे हुए हैं उनके लिए कुछ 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 रिया, कुछ राहत मिले, कुछ तो उनको वहां पर रिलीफ पहुंचाई जाए। आईटीबीपी मौजूद है, भारतीय सेना मौजूद है, एनडीआरएफ की टीम मौजूद है, स्थानीय मौजूद हैं और अब टेक्नोलॉजी का भी प्रयोग किया जा रहा है। कुछ कैबिन्स के अंदर हमने देखा लाइव कि वहां से अब रस्सी के जरिए भी इनको उतारने की कोशिश की जा रही है जो जमीन के करीब है, पहाड़ी से दूर है और सतह के पास वाली जो ट्रॉलीज हैं वहां से इनको उतारने की कोशिश की जा रही है। बहुत सारे तार हैं तो जोखिम भरा काम है और मौसम भी अगर वहां हवा चल जाती है तो फिर इस तरह की का रेस्क्यू करना भी बहुत मुश्किल है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं।
देखिए, उस पर कल से ही मेरी नज़र है और एनडीआरएफ से भी लोग मदद ली गई है, एयरफोर्स से भी मदद ली गई है और जो इसके एक्सपर्ट्स हैं गरुड़ा कमांडोज, उनका भी सहायता लिया जा रहा है। और जो उस रोपवे को जिन लोगों ने बनाया है उनकी टीम भी पहुंच गई है और कुल मिलाकर के सभी तरीके से प्रयास हो रहा है।
तो इसमें इंडियन आर्मी के साथ साथ वायुसेना भी जुड़ी है। राहत राहत कार्य में 2000 फीट की ऊंचाई पर है। मैं आपको फिर दिखाना चाहूंगा कितना जोखिम भरा रेस्क्यू ऑपरेशन है। ये शाम तक चल सकता है कि रोपवे की कम से कम 9 ट्रॉलियां हैं जो कि कुछ ऊपर की ओर जाती हुई, ये देखिए कुछ ऊपर की ओर जाती हुई और कुछ इस तरफ नीचे की ओर जाती हुई, तो दोनों तरफ जाती हुई इन ट्रॉलियों में लोग फंसे हैं। इनको इस तरह विंच के जरिए, जो कि इस हेलीकॉप्टर से भरा जुड़ा हुआ है, इस विंच के जरिए उतारा जा रहा है। लेकिन यह भी आसान नहीं है क्योंकि कोई एक जवान होगा रेस्क्यू करने के लिए जो सबसे पहले इस विंच के जरिए हेलीकॉप्टर में लटकता हुआ इस ट्रॉली के पास जाएगा। फिर इस ट्रॉली का कवर का, का, का इस कैबिन का द्वार खोला जाएगा और फिर वो उसके अंदर जाएगा और वहां पर मौजूद किसी एक यात्री को बांधकर फिर उसको बाहर ले, लेकर जाएगा। अब जो ये विंच ऑपरेटर है हेलीकॉप्टर में बैठा हुआ, उसे ध्यान रखना है कि ये व्यक्ति जब बाहर निकलता है कैबिन से।
निकाल लिया गया है और साथ ही जो हमारी सिस्टर एजेंसीज हैं, इंडियन एयरफोर्स है, आर्मी है, एनडीआरएफ है और जो स्टेट पुलिस के भी लोग हैं, एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, उनके माध्यम से भी लोगों को बचा बचाने का काम जारी है। एक और जो ट्रॉली थी उसमें से भी चार लोगों को थ्रू शॉट ही निकाल लिया गया है, जो होवर करके निकाला जा रहा था। तो अब आठ लोग निकाल लिए गए हैं जैसे मुझे सूचना मिली है, और बाकी जो चालीस लोग हैं उनको भी निकालने का काम लगातार जारी है। हमारी पहली प्रायोरिटी है कि हम लोगों को सुरक्षित निकालें और स्वस्थ तरीके से उनको नीचे लेके आएँ। खाना भी पहुंचाया जा रहा है जिस, जितना भी हम पहुंचा सकते हैं। ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि 18 घंटे हो चुके हैं इस इंसिडेंट को, लेकिन ऐसा बताया जा रहा है जो पैरेलल जो रोपवे है उसके माध्यम से भी हम देख पा रहे हैं कि लोग सुरक्षित हैं और हम उनको निकाल पाएंगे। जो भी लोग हैं, लगभग 40 लोग, उनको निकालने के पूरे प्रयास आईटीबीपी और सिस्टर एजेंसीज के द्वारा किया जा रहा है।
किस तरह से सर जैसे जो आठ लोगों को निकाला गया तो क्या हेलीकॉप्टर से आप निकाल रहे हैं या ग्राउंड से क्रेन के माध्यम से निकाल रहे हैं, कैसे कर रहे हैं?
देखिए, दोनों तरफ से हम लोग रेस्क्यू का काम कर रहे हैं। एक तो जो 60 फीट पे जो ट्रॉली थी उससे हमारे जवान थे आईटीबीपी के और जो एनडीआरएफ के हमारे जवान हैं, साथ ही साथ जो स्थानीय प्रशासन उनके माध्यम से जो रोप था उसको ऊपर पहुंचा के और उनको सेफली एंकर करके धीरे धीरे करके नीचे लाया गया है। वो लोग स्वस्थ हैं। और दूसरी जो दूसरी जो ट्रॉली थी उसको हेलीकॉप्टर के माध्यम से, होवर के माध्यम से वहाँ पे एंकर करके लोगों को निकाला गया।
दूसरी ट्रॉली कितनी ऊंचाई पे थी सर?
लगभग 100 से 150 फीट के आसपास उसकी हाइट होगी, क्योंकि गैप्स बहुत ज़्यादा हैं और हम चाहते हैं कि लोगों को सुरक्षित निकाला जाए, इसलिए बहुत ही सावधानी से ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है।
बाकी दस ट्रॉली सौ फीट से ऊंचाई ज़्यादा ऊंचाई पे।
जी देखिए, इनका ये रेंज कर रही हैं अलग अलग। जो सबसे नीचे जो ट्रॉली थी वो 50 से 60 फीट लगभग उसकी ऊंचाई है और जो सबसे हाइट पे ट्रॉली है वो लगभग 500 फीट की ऊंचाई पे है। तो इस रेस्क्यू रिस्क्यू रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत ख्याल रखना पड़ रहा है लोगों का। ऐसा ना हो कि हम लोगों को सुरक्षित ही निकालें, किसी तरह का और हादसा ना हो, इसकी पूरे हम लोग कोशिश कर रहे हैं। और लोगों को शांत रहने की जो जहाँ है, जिस पर्टिकुलर ट्रॉली में उनको बताया गया है, बार बार उनको अलग अलग माध्यमों से सूचित भी किया जा रहा है। और हम ऐसा मान रहे हैं कि बाय लेट इवनिंग हो सकता है कि हम सारी ट्रॉलीज पे रेस्क्यू ऑपरेशंस को कंप्लीट कर लें।
सर, जो इस घटना गए जो लोग वहाँ पे फंसे हुए हैं उन तक खाना पानी ये सब कैसे पहुँचा रहे हैं आप लोग?
जी, वही एक जो मैंने आपको माध्यम बताया, कुछ लोगों को तो पहुंचाया गया है। एग्जैक्ट सभी ट्रॉलीज में उस ढंग से रीच पॉसिबल नहीं हो पा रही है हाइट्स की वजह से, लेकिन जो भी पॉसिबल हो पा रहा है हेलीकॉप्टर के माध्यम से उनको फूड पैकेट्स वगैरह रोप्स के माध्यम से पहुंचाया जा रहा
सर, इसमें कितने लोग के अब तक कंफर्मेशन है?
है। देखिए, कंफर्मेशन वैसे।
ये थोड़ी देर पहले का अपडेट है, अभी हाल का अपडेट आपको बता दें कि 12 12 ट्रॉलीज में 48 लोगों की आसमान में अटकी थी जान, 24 घंटे से अटकी थी जान। उसमें से चार ट्रॉलीज में से हॉवर ऑपरेशन जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हॉवर ऑपरेशन यानी हेलीकॉप्टर ऊपर आसमान में हॉवर करता रहेगा और रस्सी या विंच के जरिए कोई जवान जाकर फिर उनकी एक एक कर कर यात्रियों की रक्षा करेगा। एक ये और दूसरा रोपवे से उन्हें धीरे धीरे एंकर करके उतार दिया गया है। कम से कम पंद्रह लोगों की जानें बचा दी जो जा चुकी हैं। नीचे बॉटम पर स्क्रीन के आपके आप देखिए अपडेट, ताजा अपडेट यही है कि चार ट्रॉलीज खाली हो चुकी हैं, आठ ट्रॉली में अब भी 33 लोग फंसे हुए हैं। इन 33 लोगों को आज शाम तक नीचे उतार लिया जाएगा। एक और अपडेट आपको बता दूं कि इनके पास खाने पीने का सामान जब जब जवान जा रहे हैं अपने साथ कुछ लेकर जा रहे हैं, लेकिन अब ड्रोन्स के जरिए भी अब इनके लिए पानी पहुंचाया जा रहा है। इनको कहा जा रहा है कि संयम बरतें, लेकिन अगर आप डेढ़ सौ फुट दो सौ फुट हवा में लटके हों और आपकी जान वहां अटकी हो तो फिर संयम बरतना मुश्किल है। लेकिन अभी भी कोशिश जारी है। भारतीय वायुसेना, भारतीय सेना, आईटीबीपी और पुलिस और एनडीआरएफ के कर्मी वहां लगे हुए हैं कि इन सब की जानें बचा ली जाएं। 60 फीट से लेकर कम से कम डेढ़ सौ से दो सवा दो सौ फीट दो सौ फीट तक की ऊंचाई पर ये ट्रॉलियां अटकी हैं। आठ ट्रॉलियों में अब भी 33 लोग फंसे हैं। आइए देखते हैं ये लेटेस्ट अपडेट जहां बताया जा रहा है कि दो महिलाओं की मृत्यु हुई है और कम से कम अभी 15 लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है।
देवघर में बड़ा रोपवे हादसा, रोपवे में फंस गई जिंदगी। त्रिकूट पहाड़ पर ऑपरेशन जिंदगी। देवघर में त्रिकुट पहाड़ों के बीचों बीच उस वक्त हड़कंप मच गया जब रोपवे की ट्रॉली अचानक टूट गई। फौरन प्रशासन ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया। रोपवे में फंसे लोगों को बचाने के लिए ऑपरेशन जिंदगी शुरू हुआ। युद्ध स्तर पर राहत और बचाव का काम शुरू हुआ। आसमान में हेलीकॉप्टर के जरिए लोगों को बचाने की कोशिश की गई।
इस वक्त मौजूद है हम देवघर के त्रिकुट पहाड़ पर। अब आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है इंडियन एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर यहाँ पर मौजूद है और लगातार प्रयासरत है कि किसी तरह जो 48 लोग फंसे हुए हैं ऊपर उन्हें बचाया जा सके। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कितनी ऊंचाई है और, और जिस जगह पर लोग फंसे हुए हैं वह काफ़ी डेप्थ है। आप तस्वीरों में सामने देखिए कि एयरफोर्स के जवान जो हैं उतरने की कोशिश भी कर रहे हैं ताकि जो है उन्हें बचाया जा सके और ये बचाव कार्य जो है लगातार जारी है। सुबह पाँच बजे से लेकर अब तक रेकी किया जा रहा था और अब जो है लग रहा है कि ऐसा जो लोग फंसे हुए हैं उन्हें निकाला जाएगा।
रोपवे हादसे में दर्जनों लोग जख्मी हुए हैं, कई लोगों की मौत भी हुई है। देवघर के इस त्रिकूट पहाड़ी पर सैलानी हमेशा घूमने के लिए आते हैं। रोपवे के जरिए पहाड़ और नेचर का मजा लेते हैं, लेकिन किसी ने नहीं सोचा था उनके साथ ऐसा हादसा हो जाएगा।
त्रिकुट पहाड़ रोपवे में हादसे मामले में रेस्क्यू का कार्य जारी है। लगातार जिला प्रशासन के द्वारा यहाँ पर जो निगरानी की जा रही है। आप देख सकते हैं कि रात भर जो है यहाँ पे देवघर डीसी खुद यहाँ पे मौजूद थे, देवघर एसपी भी मौजूद थे। हम अभी की वस्तु स्थिति को सीधे जानने की कोशिश करते हैं।
ये जो घटना जो हुई है, एक पुली से आ, रोप जो है थोड़ा सा नीचे आने की वजह से घटना घटी है और अभी ऊपर बारह ट्रॉली है जिसमें 48 लोग अभी भी पर्यटक हैं, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं, उन सभी से हमारा जो एक पैरेलल दूसरा जो मेंटेनेंस रोपवे है वहाँ से संपर्क में है वो लोग।
क्या रोपवे के रखरखाव में लापरवाही बरती गई? कारण जो भी हो, लापरवाही किसी की भी हो, लेकिन इस हादसे में कई जानें चली गई, लोगों को गंभीर चोटें आई हैं। इसकी जांच होनी चाहिए ताकि दोषियों को सख्त सजा दिलाई जा सके और भविष्य में कभी ऐसे हादसे ना हो, ये भी सुनिश्चित होना चाहिए।